आज का मेरा टर्म है ploughing back of profit. Ploughing back of profit का प्रोनाउंसिएशन प्लॉइंग होता है, प्लगिंग नहीं होता। इसका मतलब क्या है? ऐसा profit जो कंपनी अपने shareholders को डिस्ट्रीब्यूट नहीं करती dividend के तौर पे, जबकि वो बचा के रखती है, उसको retained earning कहते हैं। और वही पोर्शन ऑफ profit क्या करती है, वो इन्वेस्ट करती है बिजनेस में, वही होता है ploughing back of profit. उसी को हम लोग retained earning भी कहते हैं। तो ploughing back of profit वही कंपनीज कर सकती हैं जो कि फाइनेंशियली स्ट्रांग है। वीक कंपनीज या फिर न्यू कंपनीज जो है वो नहीं करती हैं। अब shareholders क्या होते हैं और dividend क्या होते हैं, इसको कॉल बैक थोड़ा कर लेते हैं कि शेयर होल्ड जो कंपनी है ना, उसको कंपनी की कीमत को छोटे छोटे हिस्से में डिवाइड किया जाता है और छोटा सा हिस्सा शेयर होता है। वो शेयर में जो इंटरेस्टेड इन्वेस्टर्स होते हैं उस शेयर को खरीदते हैं और ख़रीदने के बदले में वो कंपनी को शेयर कैपिटल देते हैं। तो वो जो shares के ऑनर बन गए वो होते हैं shareholders. जब वो कैपिटल दे रहे हैं तो कंपनी क्या करेगी, कुछ profit देगी, तो वो जो profit देगी वो dividend के फॉर्म में कुछ हिस्सा देती है।